जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। दोस्तों देखिए, इस वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं भारतीय डाक विभाग के बारे में कुछ ऐसे आपके जो भी क्वेरीज है ना उसको मैं दूर करने वाला हूं, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे तरह तरह के सवाल कर रहे थे, तो कुछ ऐसे सवाल हैं जिसको लेकर के बच्चे काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। तो इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट को, सारे संदेह को कवर करने वाला हूँ, मिटाने वाला हूँ, ठीक है ना। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि भारतीय डाक विभाग में इस वक्त रिसेंटली में दो भर्तियाँ चल रही है, एक शेड्यूल सेकेंड और दूसरा जो चल रहा है वो स्पेशल ड्राइव के अंतर्गत में 12,828 सीटों पे ये भर्ती आई हुई है। तो दोस्तों इसमें काफ़ी सारे बच्चे यहाँ पे ये पूछ रहे हैं ना कि सर ये बता दीजिए कि ये जो दोनों भर्ती आई है इसमें से शेड्यूल सेकंड की जो वैकेंसी आई है उसका क्या 3rd मेरिट लिस्ट जारी नहीं किया जाएगा क्या? दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है, और अगर आप लोग को मालूम नहीं होगा तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि बच्चे इसलिए इस ये कमेंट कर रहे हैं क्योंकि राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम और तेलंगाना ये सभी ऐसे राज्य हैं दोस्तों जहां पर विधानसभा चुनाव जो है वो स्टार्ट होने वाले हैं। 7 नवंबर से लेकर के 30 नवंबर तक यहां पर विधानसभा चुनाव चलेंगे। तो उससे पहले अक्टूबर महीने के लास्ट में आचार संहिता लग जाएगा दोस्तों। तो उसके कारण बच्चे कह रहे हैं कि सर ये बताइए क्या इन राज्यों में 3rd मेरिट लिस्ट जारी नहीं किया जाएगा क्या? दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं, भारतीय डाक विभाग बोर्ड और इलेक्शन कमीशन का एक दूसरे से कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। इसका रिजल्ट जो है आपको देखने को मिलेगा। भले ही दोस्तों 7 तारीख से लेकर के 30 तारीख तक जो है वो लोकसभा चुनाव है नवंबर महीने में, लेकिन इससे आपको 3rd मेरिट लिस्ट पर कोई भी असर देखने को नहीं मिलेगा। और मैं बता रहा हूं मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मिजोरम और तेलंगाना यहां पे जो 3rd मेरिट लिस्ट है वो 25 तारीख के आसपास यानी कि 25 अक्टूबर में इसी महीने में आपको देखने को मिल जाएगा। आप लोग बिल्कुल भी हताश निराश मत होइए, घबराइए नहीं, ठीक है ना। इससे इलेक्शन कमीशन और भर्ती बोर्ड से कोई ज़्यादा मतलब नहीं होता है। तो रिजल्ट 110% जो है वो जारी किया जाएगा। और एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूं, ये 5 राज्यों में से 4 राज्य ऐसे हैं ना दोस्तों, 4 राज्य ऐसे हैं जहां का कट ऑफ आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। जैसे कि राजस्थान की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ जो 3rd मेरिट लिस्ट जारी होगा, ये जो शेड्यूल सेकंड की वैकेंसी आई हुई है उसमें 97, 98, 99 और 100% का कट ऑफ देखने को मिलेगा। ये राजस्थान की बात मैं कर रहा हूं और ये कोई बताएगा आपको नहीं दोस्तों। और यूट्यूबर्स या फिर और टीचर्स ऐसे होंगे जो आपको कहेंगे कि 65%, 70%, 70, 80% अगर आपके मार्क्स हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बिल्कुल नहीं दोस्तों, आप लोगों को उन सब के चक्कर में नहीं पड़ना है। मैं आपको बिल्कुल सटीक जानकारी दे रहा हूं कि आप लोगों ने भी देखिए सेकंड मेरिट लिस्ट जब आया था तो देखा था उसमें कितना कट ऑफ गया है, 97, 98, 99, किसी किसी राज्य में तो 100, 100% कट ऑफ गया है। आप सभी लोगों ने देखा है। उनमें से आप लोगों का काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका कि नाम आ गया होगा और आप में से ही काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका कि मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया होगा अच्छे परसेंट होने के बावजूद भी। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं दोस्तों कि कट ऑफ जो है बहुत ज़्यादा जाएगा। उसके अलावा छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और तेलंगाना का भी कट ऑफ आपको 95% प्लस ही देखने को मिलेगा। एक राज्य है दोस्तों मिजोरम जो कि नॉर्थ ईस्ट में पड़ता है, वहां का कट ऑफ आपको थोड़ा सा कम देखने को मिल सकता है। अगर मिजोरम की हम बात करेंगे ना तो 88, 89, 90, 92% में दोस्तों वहाँ पे सिलेक्शन हो सकता है। इस 3rd मेरिट लिस्ट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, जिसमें कि 30,041 पोस्ट पे ये भर्ती आई थी। अब काफ़ी सारे बच्चे यहाँ पे ये करें, अब ये चीज़ तो डाउट क्लियर हो गया ना आपका कि इसका 3rd मेरिट लिस्ट जो है वो जारी किया जाएगा विधानसभा चुनाव होने के बावजूद भी, ठीक है ना। विधानसभा चुनाव का इससे जो है कोई लेना देना नहीं है। यहाँ तक क्लियर हो गया दोस्तों। अगला सवाल बच्चे ये पूछ रहे थे कि सर ये बताइए कि शेड्यूल सेकंड का सेकंड लिस्ट का सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा। देखिए वीडियो को आप लोग बिल्कुल ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मेरी बातों को सुनिएगा, ठीक है ना, क्योंकि शेड्यूल सेकंड का सेकंड मेरिट लिस्ट आपको मालूम है 29 सितंबर को जारी हो गया था। उसके बाद लिस्ट में बताया गया था कि 9 अक्टूबर 2023 तक इसका फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेगा। हालांकि एक्स्ट्रा 5 दिन का समय और दिया जाता है वे बच्चे जो कि छूट जाते हैं। तो कहने का मतलब है कि 14 अक्टूबर 2023 तक जो है इसका second sorry first document verification चलेगा। आज 12 अक्टूबर है दोस्तों, यानी कि इसका लगभग जो है फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट लगभग समाप्त हो गया है। 95% बच्चे जो है वो 9 अक्टूबर से पहले पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लिए होंगे। तो अब बारी आती है इसके सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। तो अगर अभी तक आपके मोबाइल पे इंटीमेशन नहीं भेजा गया है ना, तो आप अभी घबराइए नहीं। अभी एक सप्ताह से लेकर के, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, एक सप्ताह से लेकर के 10 दिन के बीच का समय लिया जाता है सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का इंटीमेशन यानी कि मैसेज आपके मोबाइल पर भेजने के लिए, क्योंकि जस्ट अभी फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हुआ है, सेकंड डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन के लिए थोड़ा सा समय तो लगेगा ना, और ऐसा ही होता है एक सप्ताह या 10 दिन का समय लिया जाता है, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का इंटीमेशन भेजा जाएगा। आप लोग बिल्कुल भी घबराइए मत, परेशान हताश निराश मत होइए। बच्चे बार बार पूछ रहे थे सर मेरा फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया है, सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए इंटीमेशन अभी तक नहीं भेजा गया, मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। तो दोस्तों आपको परेशान हताश निराश होने की ज़रूरत नहीं है। अब इसका 7 से 10 दिन के अंदर अंदर जो इसका सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का इंटीमेशन भेजा जाएगा। और document verification, second document verification को भी आप लोग हल्के में मत लीजिएगा। फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में डिजी लॉकर के माध्यम से आपका जो है मार्कशीट रिजल्ट जो है वो चेक किया जाता है, ठीक है ना। तो वहाँ पे तो आप नहीं कर सकते, अगर आप जेन्युइन कैंडिडेट हैं तो आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। बाकी अगला सवाल ये है बच्चों का कि सर ये पूछ रहे थे कि सर ये बताइए कि gds 2024 नेक्स्ट वैकेंसी जो है वो कब आएगी। अपकमिंग वैकेंसी के बारे में बच्चे पूछ रहे थे, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि भारतीय डाक विभाग में ना इस वक्त रिसेंटली में दो भर्तियां चल रही है, शेड्यूल सेकंड और स्पेशल ड्राइव के अंतर्गत। शेड्यूल सेकंड की बात करेंगे तो 30,041 और स्पेशल ड्राइव में 12,828 सीटों पर यह भर्ती का प्रोसेस चल रहा है। तो इस साल तो ये नई वैकेंसी जो है, अपकमिंग वैकेंसी की जो मैं बात कर रहा हूँ, ये आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसकी जो नई वैकेंसी है आपको देखने को मिलेगा 2024 के जनवरी माह में। जी हाँ दोस्तों, जिससे कि हम लोग ग्रुप सी की वैकेंसी कहते हैं। ग्रुप सी के अंतर्गत तीन प्रकार की भर्तियां, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था, एमटीएस, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूं, मेल गार्ड और उसके अलावा पोस्टमैन, जी हाँ दोस्तों, पोस्टमैन की भी भर्ती जो है इसमें शामिल है। ये तीन प्रकार की भर्ती जो है वो आपको देखने को मिलेगी जनवरी 2024 में। और काफ़ी सारे बच्चे ये भी पूछ रहे थे कि सर ये बताइए जो नेक्स्ट भर्ती आएगी उसका जो है सिलेक्शन प्रोसेस टेंथ बेसिस पे होगा कि ट्वेल्थ बेसिस पे होगा। तो देखिए एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ, मेरी बात को बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। अगर एमटीएस पोस्टमैन और मेल गार्ड पर भर्ती आती है ग्रुप सी के अंडर में, तो यहाँ सिलेक्शन प्रोसेस जो आपका होगा दोस्तों, इसमें एग्जाम आपका होगा, रिटन एग्जाम होगा। एमटीएस के लिए टेंथ पास क्वालिफिकेशन मांगा जाएगा। वहीं पे अगर आप मेल गार्ड और पोस्टमैन के लिए अप्लाई करते हैं तो ट्वेल्थ पास यहाँ पे क्वालिफिकेशन यानी कि योग्यता आपके पास होना चाहिए। दो प्रकार की भर्ती इसमें आती है, एक डिपार्टमेंटल भर्ती और दूसरी फ्रेशर भर्ती। तो ये मैं फ्रेशर भर्ती के बारे में बात कर रहा हूँ। डिपार्टमेंटल भर्ती उनके लिए आती है जो कि gds में आ, काम कर रहे हैं या फिर अलग अलग पोस्ट में जो मतलब कि कार्यरत है पहले से डिपार्टमेंट में, उनकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है ना। क्योंकि उनकी अगर मैं बात करूँगा तो वो लोग क्या होता है, वो प्रमोशन के थ्रू, जैसे gds से पोस्टमैन, gds से मेल गार्ड, है ना, उनके लिए भी अलग से एग्जाम होता है। लेकिन यहाँ पर मैं जो बात कर रहा हूँ वो बात कर रहा हूँ फ्रेशर कैंडिडेट के लिए जो ट्वेल्थ पास है, टेंथ पास है, उनका यहाँ पे जो अगला वैकेंसी आएगा ग्रुप सी का, वहाँ पे आपका एग्जाम होगा। क्योंकि यहाँ पे एबीपीएम और बीपीएम के पोस्ट पे भर्ती नहीं है। अगर एबीपीएम और बीपीएम के पोस्ट पे भर्ती होती तो यहाँ पे आपका टेंथ बेसिस पे आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहता है मेरिट बेस के बेस पर, ठीक है ना। अगला सवाल बच्चों का यह है कि सर ये बता दीजिए स्पेशल ड्राइव और शेड्यूल सेकंड का कुल कितने मेरिट लिस्ट जारी होंगे। ये बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ कि स्पेशल ड्राइव के अंतर्गत जो वैकेंसी आई है ना बारह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस सीटों पे, उसका अभी तक पाँच मेरिट लिस्ट जारी हुआ है। इसके सिलेक्शन प्रोसेस का लास्ट डेट की अगर मैं बात करूँगा ना, तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, सिलेक्शन प्रोसेस की लास्ट डेट की अगर मैं बात करूँगा तो तीस नवंबर दो हज़ार तेईस तक चलेगा। ये मैं बात कर रहा हूँ स्पेशल ड्राइव की सिलेक्शन प्रोसेस का, ठीक है ना। तो कहने का मतलब संभावित यहाँ पर यह है कि टोटल छः या फिर सात मेरिट लिस्ट जारी होने की संभावना है। अगर इस महीने के अंत में छठवीं मेरिट लिस्ट जारी हो जाती है तो अगले महीने के अंत में इसका सातवां मेरिट लिस्ट आने के भी संभावना है। लेकिन सभी तेईस सर्कल के रिजल्ट नहीं जारी होंगे। कुछ कुछ ऐसे राज्य हैं दोस्तों जहां पर नंबर ऑफ सीटें जो है वो फिल हो चुकी हैं, भर चुकी हैं, तो वहां पर रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा। उन राज्यों को छोड़ करके बाकी जहाँ पे नंबर ऑफ सीटें भरी नहीं है वहाँ का आपका मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। तो संभावित है छः से सात मेरिट लिस्ट जारी होने के चांसेस हैं दोस्तों। उसके अलावा शेड्यूल सेकंड की अगर मैं बात करूंगा तो इसके सिलेक्शन प्रोसेस का जो लास्ट डेट है वो इकतीस दिसंबर 2023 तक चलेगा, ठीक है ना। इकतीस दिसंबर 2023 तक इसका सिलेक्शन प्रोसेस का लास्ट डेट है। ये जो शेड्यूल सेकंड के अंतर्गत वैकेंसी आई है तीस हज़ार इकतालीस पोस्ट पर, उसके रिगार्डिंग मैं बात कर रहा हूँ। तो संभावित ये है कि इसका अगर मेरिट लिस्ट की मैं बात करूंगा तो पाँच से छः मेरिट लिस्ट इसके भी जारी किए जाएंगे। शेड्यूल सेकंड के अंतर्गत जो वैकेंसी आई है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, पाँच से छः मेरिट लिस्ट जारी होने के संभावना है, पॉसिबिलिटीज़ है।
आइए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल बच्चे ये पूछ रहे हैं कि सर ये बताइए, नई भर्ती में जो आएगी ग्रुप सी में या फिर जो एबीपीएम बीपीएम के पोस्ट पे, उसमें क्या 60 परसेंट, पैंसठ परसेंट, सत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं? तो देखिए यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, आप जरूर अप्लाई कर सकते हो, लेकिन मेरिट लिस्ट में आपका नाम जो है आएगा नहीं, ठीक है ना। अब आप पूछोगे कि सर आप इतने कॉन्फिडेंस के साथ कैसे कह सकते हो? देखिए इतने कॉन्फिडेंस के साथ इसलिए मैं कह रहा हूँ ना, क्योंकि आपने इस वक्त भारतीय डाक विभाग में दो वैकेंसी चल रही है, इसका मेरिट लिस्ट जारी हो रहा है। आप सभी लोग देख रहे हो कि कट ऑफ कितना जा रहा है, 98, 99, 100, 95, 96, इस प्रकार से कट ऑफ आपको देखने को मिल रहा है। किसी भी राज्य में देख लीजिए, केवल नॉर्थ ईस्ट को छोड़ करके अगर मैं बता रहा हूँ, नॉर्थ ईस्ट हो गया, असम, उड़ीसा, यहाँ पे थोड़े से कट ऑफ कम जा रहे हैं और बाकी किसी स्टेट का आप देख लोगे ना तो इसी प्रकार से कट ऑफ ज़्यादा जा रहा है दोस्तों। तो 60 परसेंट, पैंसठ परसेंट, सत्तर परसेंट वालों का नाम नहीं आएगा मेरिट लिस्ट में। अगर आपके साठ परसेंट, पैंसठ परसेंट, सत्तर परसेंट हाई स्कूल में है ना, तो बेहतर यही रहेगा कि आप नेक्स्ट वैकेंसी की तैयारी कीजिए। और ये मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, फिर से बोल रहा हूँ। इस वक्त पशु परिचर में भर्ती आई है, उसमें अप्लाई कर सकते हैं। B S S C ten plus two inter level पे वैकेंसी आई है बिहार में, ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ग्यारह हज़ार से ज़्यादा पोस्ट पे भर्ती आई है, उसमें अप्लाई कीजिए, है ना। उसके अलावा दोस्तों बिहार दरोगा में भर्ती आई है, उसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। दिल्ली पुलिस में एम टी एस ट्रेड्स सिविलियन के पोस्ट पर भर्ती आई है, उसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ पर आपको एग्जाम देना पड़ेगा, फाइट करना पड़ेगा। तो मेरी मानिए दोस्तों, तो अगर आपके परसेंटेज कम है तो आप नेक्स्ट वैकेंसीज की तरफ जाइए। GDS में आपका काफ़ी कम चांस है कि सिलेक्शन हो पाएगा। और ये सारी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ ना, ये कोई आपको टीचर्स बताएगा नहीं, वो आपको यही बताएगा कि आपके इतने परसेंटेज है तो आप अप्लाई कर दीजिए, आपका नाम आ जाएगा। लेकिन हकीकत यही है दोस्तों कि अगर आपके साठ, पैंसठ, सत्तर परसेंट है तो आपके मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा, यही हकीकत है। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए, वहां पर आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। उसके अलावा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, जिससे कि मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो को नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचता रहेगा। और आपको भारतीय डाक विभाग या फिर अदर गवर्नमेंट वैकेंसीज की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। बाकी फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।